तो क्या आप भी एक खोज रहे हैं एक proper seven seater seven seater में बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं क्योंकि बहुत सारी गाड़ी आ चुकी है 7 Seater सेगमेंट में। और लेकिन कुछ लोग का होता है कि बजट इशू होता है, कुछ लोग का बजट इशू नहीं भी होता है तो कंफ्यूज होते हैं, और कुछ लोग लेना भी चाहते हैं तो समझ में नहीं आता है क्योंकि इतनी सारी गाड़ी आ चुकी है तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि किस कंपनी पर रिलाई करें और किस कंपनी की गाड़ी खरीदें। तो आज हम लोग आपके लिए best 7 Seater व्हीकल्स का आपको एक लिस्ट लेकर आए हैं। पाँच छः आपको इसमें हम लोग चुने हुए व्हीकल्स को कंपेयर करेंगे, बताएंगे आपको कि ये आपको 7 Seater एक व्हीकल हो सकती है और आप इसको कंसिडर करना नहीं करना वो आपके ऊपर है, आप अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार देख सकते हैं। तो ये जो रहेगा ये नंबर वाइज रहेगा, यानी कि प्राइसली डिस्टिंग्विश्ड रहेगा। सबसे कम प्राइस से लेकर लॉन्गेस्ट प्राइस तक का हम लोग जाएंगे। और लॉन्गेस्ट कहने का क्या मतलब है कि अप्रॉक्स 28-30 लाख तक का बजट हम लोग लेकर चल रहे हैं। स्टार्ट करेंगे हम लोग maruti suzuki के साथ। maruti suzuki एक कह सकते हैं कि मोस्ट रिलायबल कंपनी है आज के डेट में। इंडियन फैमिलीज़ के साथ कहा जाए तो इंडियन फैमिलीज़ में maruti suzuki का जो क्रेज़ दिया गया है वो अलग लेवल का है। वो कोई भी कंपनी आ जाए, कितने भी रिलायबल क्यों ना हो जाए, वो और कोई कंपनी नहीं दे सकती है जो maruti suzuki प्रोवाइड कर रही है अपने कस्टमर्स को। तो maruti suzuki की सबसे मोस्ट सेलिंग कार कह सकते हैं, एमपीवी कह सकते हैं, वो है maruti suzuki Ertiga। Ertiga एक ऐसी कार है जो maruti suzuki लवर्स यानी कि जो 7 Seater खोज रहे हैं उनके लिए बहुत स्पेसिफिक गाड़ी है 7 Seater के लिए। और कंफर्ट वाइज भी देखा जाए तो बहुत कंफर्टेबल गाड़ी है। प्राइस में भी अगर देखा जाए तो प्राइस वाइज भी 10-12 लाख तक में आपको ऑन रोड प्राइस आपको ये घर ले जाने के लिए मिल जाती है। तो 10-12 लाख में आपको इतनी बड़ी एसयूवी, इतनी अच्छी एसयूवी, एसयूवी कहने का क्या मतलब है कि एसयूवी प्लस एमपीवी का आपको फील देती है। मल्टी यूटिलिटी व्हीकल है, एमयूवी कह सकते हैं आप। तो उस हिसाब से देखा जाए 10-12 लाख में आपको हर एक feature, Apple CarPlay and all, और अंदर से काफ़ी अच्छे बेज कलर के इंटीरियर वगैरह आपको सब चीज़ मिलता है। लुक वाइज भी बहुत अमेजिंग मिलता है। तो आप इसको एक बार कंसिडर कर सकते हैं, देख सकते हैं अगर आपके यूज़ का है। अगर कम बजट में आप चाहते हैं तो वो ले सकते हैं। उसके बाद हम लोग लेकर आए हैं maruti suzuki की ही है ये भी गाड़ी। ये आपको मिलती है नेक्सा में, एक मिलती है अरीना में, एक मिलती है नेक्सा में। हमको पता नहीं चलता है हम लोग को कि मारुति अपने में ही क्यों कंपटीशन कर रही है। एक दे रही है अरीना में, एक दे रही है नेक्सा में, या तो एक ही में मर्ज कर दे या एकदम अलग गाड़ी लेकर आए। एकदम सेम टू सेम दिखने वाली गाड़ी है XL6। XL6 को सबसे मेनली डिस्टिंग्विश कैसे आप कर सकते हैं, इसका जो रेयर प्रोफाइल है, रेयर प्रोफाइल में आपको सबसे खतरनाक इसको पियानो फिनिश दिया जाता है और एर्टिगा में कोई पियानो फिनिश नहीं दिया जाता है। तो उससे आप डिस्टिंग्विश कर सकते हैं कि xl6 है या एर्टिगा है, अगर कोई बैज ना रहे तो। ऐसे तो बैजिंग वगैरह का तो प्रॉपर यूज़ किया गया है तो बैजिंग से आप समझ सकते हैं, लेकिन अगर आपको दूर से जानना है कि कौन सी गाड़ी चल रही है, बैज नहीं देख पा रहे हैं, तो उसका रेयर प्रोफाइल में आप देख सकते हैं पियानो ब्लैक फिनिश का यूज़ किया गया है। लुक वाइज एकदम सेम है, साइज वाइज भी एकदम सेम है, थोड़ी मस्कुलर बोल्ड लगती है xl6 Ertiga के कंपैरिजन में देखा जाए तो। तो उस हिसाब से देखा जाए तो थोड़ी मस्कुलर अगर और आपको चाहिए एर्टिगा से थोड़ी बोल्ड गाड़ी चाहिए तो आप xl6 की तरफ जा सकते हैं। और कंफर्ट वाइज तो बहुत अमेजिंग है, और माइलेज के लिए भी आपको चाहिए तो आप मारुति में जा सकते हैं।
लेकिन एक तरह से ये भी कह सकते हैं कि लोग मिथ बना के रख दिए हैं कि केवल मारुति की ही गाड़ी माइलेज देती है और कोई गाड़ी नहीं देती है। माइलेज वाइज भी देखा जाए तो बड़ी बड़ी जो गाड़ी भी है, आप एक्सयूवी वगैरह ले लिए या सफारी वगैरह ले लिए, हैरियर वगैरह ले लिए, तो ये भी आपको माइलेज निकाल कर देती है, ऐसा नहीं है नहीं देती है। आपको बहुत जल्द हमारे चैनल पर देखने के लिए मिलेगा कि क्या माइलेज, रियल लाइफ माइलेज आपको देखने के लिए मिल रहा है। बड़ी बड़ी कार का भी आपको अल्टो का भी माइलेज निकाल कर दिखाएंगे कि अल्टो कितना माइलेज देती है। तो आप उसके लिए हमारे चैनल से स्टे ट्यून रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि कोई आपको अपडेट मिस ना हो। अब थर्डली हम लोग लेकर आते हैं किया की। किया ने एक केरेंस को लॉन्च किया था कुछ समय पहले। किया केरेंस एक ऐसी डिस्ट्रक्टिव एमपीवी कह सकते हैं आई हुई है जो बहुत कम प्राइस में सेकंड बेस मॉडल में भी वो सब चीज़ देती है, सिक्स एयरबैग्स दे देती है, वायरलेस आपको Apple CarPlay Android Auto connectivity का फंक्शन देती है। आज की डेट में देखा जाए तो आज भी जो गाड़ी लॉन्च कर रही है वो आपको एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो वायर्ड कनेक्शन के साथ दे रही है, वायरलेस प्रोजेक्शन नहीं दे रही है। आपको किया ने वायरलेस प्रोजेक्शन का यूज़ करके आपको सेकंड बेस मॉडल में भी किया केरेंस का आपको वायरलेस प्रोजेक्शन देखने के लिए मिल रहा है। और किया केरेंस का अगर आउटर लुक के साथ हम लोग बात करें तो सेकंड बेस मॉडल आपको कितना का मिलता होगा, साढ़े बारह लाख रुपए आपको ऑन रोड पर मिलता है ये गाड़ी। तो साढ़े बारह साढ़े तेरह के आसपास में अगर आपको इतनी अच्छी गाड़ी मिल जा रही है, कंफर्टेबल मिलता है आपको, सिक्स सीटर और 7 सीटर एक ही में आपको मर्ज मिलता है। तो अगर आप देखें उसमें तो इसका जो रिक्लाइनर है, सेकंड रो का रिक्लाइनर जो दिया गया है, अब कप होल्डर जिसको कहें हम लोग, कप होल्डर दिया गया है, वो कंप्लीट अगर डाउन हो जाए तो वो सिक्स सीटर बन जाती है, अगर अप कर दे तो वो 7 सीटर बन जाती है। तो बहुत अलग टाइप का यूज़ किया गया है, बहुत अलग टाइप का थीम दिया गया है और कंफर्ट वाइज भी देखा जाए तो बहुत अच्छी कंफर्ट भी देती है। हाँ, ये कह सकते हैं कि रेयर सबसे लास्ट सीट रो जो है उसमें थोड़ा कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ किया गया है। कुछ लोग को तो इसका फ्रंट फेसिया नहीं पसंद आता है और कुछ लोग को बहुत अच्छा भी लगता है। तो वो आपके ऊपर है कि कौन सा आपको पसंद आता है और कौन सा आपको पसंद नहीं आता है। और अगली गाड़ी अगर हम लोग देखा है तो अगली गाड़ी है, अब थोड़े हम लोग हाई सेगमेंट में चलते हैं। हाई सेगमेंट में कौन सी होगी, Scorpio n. Scorpio n एक डिस्ट्रक्टिव मॉडल आ चुकी है। अगर आप बुलेरो और स्कॉर्पियो नॉर्मल स्कॉर्पियो क्लासिक और बुलेरो से कंपेयर करेंगे तो वो अलग चीज़ होगी। वो एक तरह से कह सकते हैं पैसेंजर व्हीकल होगी। स्कॉर्पियो आप ले रहे हैं तो भौकाली करने के लिए वो हो गई। लेकिन Scorpio n जो आई है ये आपको पर्पसली फैमिली नीड्स के लिए कह सकते हैं और जिसका बजट ठीक ठाक है उसके लिए 7 सीटर भी अगर आप खोज रहे हैं तो वो बहुत बढ़िया है। तो 7 सीटर खोजते हुए Scorpio n तक आप जाइएगा तो तेईस चौबीस लाख तक में आपको टॉप मॉडल इसका देखने के लिए मिल जाता है। एकदम टॉप में जाइएगा तो आपको 26 लाख में आपको देखने के लिए मिल जाएगा सबसे टॉप एंड वेरिएंट। लेकिन आप तेईस चौबीस लाख दिमाग में बैठा लीजिएगा, आपको बढ़िया गाड़ी एकदम सारे फंक्शन के साथ, सारा चीज़ जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं सारा चीज़ आपको 24 लाख में मिल जाएगा। बाकी अगर एकदम वैल्यू फॉर मनी चाहिए कि आपको कुछ कुछ फंक्शंस कट डाउन करके भी आपको सारे फंक्शन चाहिए तो वो आपको सत्रह अठारह उन्नीस लाख तक में, उन्नीस लाख मैक्सिमम आप लेकर चलिए ऑन रोड प्राइस आपको घर ले जाने के लिए मिल जाता है।
तो उस हिसाब से देखा जाए तो Scorpio n भी एक बहुत बेटर चॉइस हो सकती है और देखने में बाहर से बहुत मस्कुलर बोल्ड गाड़ी भी लगती है। उसके बाद हम लोग महिंद्रा में ही एक और कॉम्पिटिटर है उसी की, वो है X U V seven double O. X U V seven double O सबसे ज़्यादा पावर और टॉर्क प्रोड्यूस करती है अपने सेगमेंट में, साढ़े चार सौ एन एम का टॉर्क और पाँच सौ एन एम का टॉर्क तो टोयोटा फॉर्च्यूनर देती है, उतना लगभग लगभग कंपटीशन आप देख सकते हैं कि वो देती है directly with Toyota Toyota Fortuner. Toyota Fortuner से डायरेक्ट कंपटीशन देने वाली X U V seven double O आपको मिलती है मात्र मात्र छब्बीस लाख रुपए में। और अगर ए एक्स सेवन पेट्रोल वर्जन अगर आप लेते हैं तो चौबीस लाख रुपए में आपको घर ले जाने के लिए मिल जाता है विथ ऑल फंक्शंस। बस आपको इसमें एडास नहीं मिलता है, एडास के लिए आप ऑटोमेटिक वेरिएंट में अगर जाइएगा तो आपको उसके लिए एडास भी देखने के लिए मिल जाएगा। अगली गाड़ी जो हम लोग 7 Seater में लेकर आ रहे हैं वो है टाटा की सफारी। टाटा की सफारी भी एक बेस्ड है बहुत ही बड़े प्लेटफॉर्म पर, जो कि है लैंड रोवर के प्लेटफॉर्म, डी एट प्लेटफॉर्म पर बेस्ड है, जिसमें आपको मिलती है सारे फंक्शंस और बहुत ही ज़्यादा सिक्योरिटी। सिक्योरिटी के हिसाब से देखा जाए तो आपको इतना अच्छा लोहा का यूज़ किया गया है, इतना अच्छा सेफ्टी मिलता है कि वो गाड़ी आपको लगभग लगभग देखने के लिए कहा जाए लुक वाइज तो हैरियर टाइप की दिखती है, लेकिन अगर इंटीरियर से देखा जाए तो बहुत ही अमेजिंग इंटीरियर कर दिया गया है। लैंड रोवर के प्लेटफॉर्म पर बेस्ड है ये गाड़ी और ये गाड़ी आपको मिलता है लगभग लगभग 26 लाख रुपए में आपको घर ले जाने के लिए। तो यही था कुछ कुछ हम लोग चुन के गाड़ी लेकर आए हुए थे। पावर टॉर्क भी अगर सफारी का हम लोग कंपेयर करें बाकी सब गाड़ी से थोड़ा पावर और टॉर्क में कम हो जाती है, 170 पी एस का पावर और साढ़े तीन सौ एन एम का टॉर्क, लेकिन इसमें आपको मिलता है टर्बो चार्ज इंजन, 2000 सीसी का टर्बो चार्ज इंजन आपको इसमें ऑफर किया जाता है। हालांकि बाकी सब भी गाड़ी में लगभग लगभग सेम इंजन मिलता है, 2000 सीसी 2200 सीसी का इंजन मिलता है, लेकिन पावर टॉर्क वाइज कहा जाए तो थोड़ी लैक करती है या कहीं ना कहीं, लेकिन उसके लिए कहा जाए तो बिल्ड क्वालिटी भी बहुत इन्हेंस्ड आपको देखने के लिए मिलता है। अलग ही प्रेजेंस आपको, सफारी लवर्स अलग ही हैं। कुछ कुछ ऐसी गाड़ी आती है जो आपको अलग ही प्रेजेंस देती है, अलग ही फैन बेस उसका बना हुआ है। अगर आपके घर में कोई बड़े बुजुर्ग है, अगर वो मारुति ओन करते हैं तो उनके दिमाग में बैठा हुआ रहेगा कि जब भी वो खरीदेंगे तो मारुति की ही कार खरीदेंगे, उनको और कोई कंपनी में विश्वास ही नहीं होगा। कुछ लोग टाटा की चला रहे हैं तो टाटा की ही कार खरीदेंगे। तो उस हिसाब से देखा जाए तो कहीं ना कहीं बाकी सब जो नई नई गाड़ी आ रही है वो लैक कर जा रही है पुराने वर्जन्स के जो लोग बैठे हुए हैं हमारे समाज में उनसे। हम लोग जैसे लोग तो हम लोग समझ जाते हैं कि किस गाड़ी में क्या फंक्शन है, लेकिन कहीं ना कहीं मारुति इसलिए लोग रिलायबल होती है क्योंकि उसका आफ्टर सेल्स सर्विस बहुत अच्छा दिया जाता है। और अगर आप फिर से न्यू गाड़ी के लिए प्लान कर रहे हैं तो मारुति की गाड़ी का वैल्यू बहुत ज़्यादा मिल जाता है, इसलिए लोग उस पर जाते हैं। माइलेज वगैरह भी आपको मिलता है। हालांकि मारुति में अब उतना सेफ्टी नहीं मिलता है लोगों के हिसाब से, जैसा कहा जाए सेफ्टी वाइज मारुति कहीं ना कहीं लैक करती है, लेकिन इंजन वाइज बहुत अच्छी गाड़ी बनाकर आ रही है। अब तो मारुति देखा जाए तो फोर इंटू फोर में भी घुस चुकी है, तो उसका जो जब भी आएगा आपको अपडेट देखने के लिए मिल जाएगा। उसके लिए आपको क्या करना होगा, सब्सक्राइब कर लेना होगा।
और आपको बेल आइकन को दबा लेना होगा ताकि कोई भी अपडेट आपको मिस ना हो। तो यही था हमारा लगभग पाँच छः कार जो आपको बताएं, जो 7 Seater में आप कंसीडर कर सकते हैं अगर आपका बजट इतना है, और अपने बजट के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं कौन सी कार आपको लिए बेस्ट होने वाली है। बाकी अगर आपको कोई भी कार लेने में या टाइम पीरियड में आपको कोई प्रॉब्लम आ रहा होगा, आपको जल्दी नहीं अवेलेबल हो पा रहा होगा, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम लोग कोशिश करेंगे कि आपको जो टाइम पीरियड है उसको डिडक्ट करके कुछ जल्दी आपको शोरूम से डिलीवरी उस कार का करा दे। जहाँ भी आप रहते हैं वहाँ का नेटिव लोकेलिटी शोरूम में आप जाके उसके लिए हम लोग बात कर देंगे, आपको कोई भी प्रॉब्लम कहीं से भी दिक्कत नहीं आने वाला है। तो यही था आज के वीडियो, आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। Till then Abhishek Roshan signing out, thank you so much, जय हिंद।